हेलो एवरीवन, मेरे इस YouTube channel MS Education TV में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको rechecking और रिवोल्यूशन के बीच में जो मेन डिफरेंस है उसके बारे में बताऊंगा। rechecking क्या होती है, रिवोल्यूशन क्या होती है। जब भी आपका रिजल्ट आता है तो उसके कुछ दिन के बाद में जो आपसे फॉर्म फिल करवाए जाते हैं तो उसमें आपका यही डाउट रहता है कि मैं rechecking का फॉर्म फिल करूँ या रीवैल्यूएशन का। तो एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देखें, देखने के बाद जो आपका किसी भी टाइप का कोई डाउट नहीं रहेगा और आप इजीली जो है डिसाइड कर पाएंगे कि मुझे कौन सा फॉर्म फिल करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं rechecking की। rechecking में क्या होता है कि इसमें आपकी आंसर शीट के केवल नंबर्स को दोबारा से काउंट किया जाता है। rechecking में बस केवल जो आपकी आंसर शीट है उसमें जो आपके नंबर दिए गए हैं कि जिस क्वेश्चन में जितने नंबर दिए गए हैं उतने क्वेश्चन मान के जो है आपके जो है उन नंबरों को काउंट किया जाता है। rechecking में याद रखना आपके जो नंबर हैं बढ़ भी सकते हैं, बराबर भी रह सकते हैं और घट भी सकते हैं, यानी कि इंक्रीज भी हो सकते हैं, सेम भी रह सकते हैं और डिक्रीज भी हो सकते हैं। बाय the chance आपका अगर कोई क्वेश्चन का नंबर जो है डबल बार काउंट हो चुका है तो अगर आपका जो नंबर है अगर बाय the chance एक नंबर जो है क्वेश्चन में दो बार काउंट कर लिया तो जो काउंटिंग करने के टाइम अगर आपका नंबर कम हो रहा है तो आपको कम किया जाएगा उस नंबर को। यदि आपके नंबर हैं मान लेते हैं थर्टी नंबर आ चुके हैं, अगर आपका एक नंबर फालतू दे रखे हैं तो आपको ट्वेंटी नाइन मिलेंगे। आप यदि आपके थर्टी के थर्टी नंबर है तो आपको थर्टी के थर्टी मिल जाएंगे। यदि आपका एक number by the chance miss हो चुका है, वो काउंट नहीं किया गया, तो आपको जो है एक नंबर बढ़ा के जो है दिए जाएंगे थर्टी वन। यानी कि इसमें जो है अगर आपका एक नंबर बढ़ता भी है तो भी बढ़ाया जाएगा और एक नंबर अगर घटता है तो भी घटाया जाएगा। rechecking में बस आपका इतना ही काम है। इसमें आपका जो है जितने भी क्वेश्चन हैं उनके सभी क्वेश्चनों के जो नंबर हैं उनको अच्छे से दोबारा से काउंट किया जाएगा, बस ओनली, इसके अलावा कुछ नहीं किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं re-evaluation के बारे में। re-evaluation में क्या होता है, इसमें आपकी आंसर शीट को दोबारा से चेक किया जाता है और नए सिरे से मार्किंग की जाती है। यानी कि जो आपके पहले जो क्वेश्चन हो चुके हैं उसमें आपके कितने भी नंबर दिए हों उनके ऊपर जो है आपके जो पेपर या कोई भी एक टेप चिपका दी जाएगी, उनको हाइड कर दिया जाएगा नंबरों को, और बिल्कुल नए सिरे से किसी और टीचर के द्वारा जो आप, आपकी जो आंसर शीट है उसको चेक करवाया जाएगा। और इसमें मैं आपको एक बात बता देता हूँ, इसमें जो नंबर है घटने के चांसेस कम है, ये मान के चलो आपके डिक्रीज होने के चांसेस कम है, डिक्रीज नहीं किए जाएंगे, आपके नंबर या तो बराबर रहेंगे या फिर इनका आपके जो है इंक्रीज किए जाएंगे। यानी कि उसमें जो है बिल्कुल नए सिरे से जो है आपकी जो है मार्किंग की जाएगी, अलग टीचर उसको जो है मार्क करेगा, वो आपके आप खुद के अकॉर्डिंग जो है नंबर देगा कि इस क्वेश्चन में मुझे मेरे अकॉर्डिंग कितने नंबर दिए जाने चाहिए। और जो पहले वाले जो क्वेश्चन उन जो नंबर हैं जो क्वेश्चन में दिए गए हैं उनको एक जो है बिल्कुल नए उनको जो है भूल जाए भूल जाएंगे, आपको नए सिरे से बिल्कुल नंबर दिए जाएंगे और वही नंबर जो है फाइनल डिसीजन होगा। लेकिन डिक्रीज होने के चांसेस बहुत कम है, डिक्रीज नहीं किए जाते, लगभग जो है या तो बराबर रखे जाते हैं या आपके जो नंबर हैं बढ़ाए जाते हैं। अब बात ये आती है कि मैं कौन सा फॉर्म फिल करूं। सबसे मेन प्रॉब्लम ये है कि अब आपको देखना है कि कौन सा फॉर्म फिल करना है। तो मैं आपको पहले तो ये बताता हूँ कि जो rechecking है, rechecking की जो फीस होती है वो कम होती है, उसमें क्योंकि आपके जो है केवल नंबर काउंट किए जाते हैं। रिवोल्यूशन की जो फीस होती है वो ज़्यादा होती है।
रिवोल्यूशन में देखिए, रिवोल्यूशन का फार्म तभी भरना है जब आपको ये लगता है कि मेरा जो पेपर अच्छे से हुआ है और मेरे इतने इससे भी ज़्यादा नंबर आने चाहिए और मेरे पॉसिबल है कि मेरे इतने नंबर आ सकते हैं, तभी आप रिवोल्यूशन का फार्म भरें, क्योंकि उसकी फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा है। और आपको एक ही बार मौका मिला मिलेगा, चाहे रिवोल्यूशन का फॉर्म फिल करें या rechecking का। ये नहीं है कि पहले आप rechecking का फॉर्म फिल कर दें फिर उसके बाद नंबर नहीं बढ़े तो आप रिवोल्यूशन का फॉर्म फिल कर देता हूँ, ऐसा ऐसी कंडीशन नहीं है। आपको एक ही मौका मिलेगा, उसमें आपको जो है पहले ही डिसाइड करना है कि आप रिवोल्यूशन का फॉर्म भरना चाहते हैं rechecking का, तो उसके लिए आप केवल एक ही बार अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ तक जो वीडियो है मैंने इसमें आपके सारे डाउट जो है क्लियर कर दिए हैं। फिर भी आपका कोई डाउट रहता तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thanks for watching.